नमस्ते, नीताइन किचिन में आपकर स्वागत हैं। नीताइन किचिन में आपकर स्वागत हैं। नीताइन में आपकर स्वागत दोटाइन आपकर स्वागत किचिन में तोटाइन किचिन में नंवागत हैं। गर्मी में temperature जादर रहता है और ठंबर बरसात में temperature कम होता है दही जुमाने के लिए हमें इसे गरम जगा पर रखना चाहिए ठंबर बरसात में आप इसे microwave के अंदर और किसी अगर आप इसी airtight container में अगर इसे जना रहे हैं तो इसे आप आटे के डब्बे के अंदर भी रख सकते हैं, क्योंकि आटे के डब्बा अंदर से काफी गरम होता है, या आप अगर इसे बाहर रख रहे हैं, तो कही गरम जगा देखकर उसके उपर ब्लैंकेट ढब कर रखेंगे, तो भी अगर गरम रहेगा, आप चाहें तो बहुत गरम होती हैं अंगर से, तो आप अगर चाहें तो उसमें भी रख सकते हैं, तो दो-तिन घंटे में आपको दही जमा हुआ मिल जाएगा, गरमी में हमें दही लूखवाम ही चाहें, पर अगरमी ठंड और बरसाक में दही जमा रहे हैं, चुकि तेम्प्रेचर हमारे आसकस का बहुत ठंडा होता है, तो इसलिए हम इसके लूखवाम से थोड़ा ज्यादा गरम रखेंगे, ताकि यहां अच्छे से जमें और जल्ले जम जाएगे, आप आप देखेंगे कि दूद में मलाई आना शुरू हो गई है, वहम गैस बन कर देंगे, और दूद को अच्छे से नहीं जनेगा, तो इसलिए टेंपरेचर ठीक होना बहुत जरूरी है, इसलिए हमें बार-बार उंगली डालके देखना पड़ेगा, अब देखें दूद कुन-कुना हो गया है, अब हम इसमें दही डालेगे, दही जमाते समय, हमें एक चीज का ध्यान रुखेंगे, कि दही, जब हम इसमें दही की क्वांडरीटी लेते हैं दूर जमाने के लिए, वह बिल्कुल प्रॉपर होना चीए, वह अगर कम या ज्यादा हुई, तो दही जमने में पहुत टाइम लगाएगा, अब हम इसे अच अब हम इसे धख देंगे, और धखने के बाद मद बंद माइक्रोवेव में 3-4 बंडे के लिए सेट होने के लिए रखेंगे, एक बाद का हम ध्यान रखेंगे, कि इसे माइक्रोवेव में रखने के बाद हम इसे बार बार हिलाएंगे नहीं, नहीं तो दही ठीक से सेट नह देखिए सिर्फ तीन धंटों में हमारा ताजा और स्वादिष्ट दही बनकर तयार है। यहां बजार के दही से काफी स्वादिष्ट होता है और सस्ता करता है और बनाने में भी बहुत ही सरल है। देखिए कितना थिक दही जमा है आप देख सकते हैं। अब यह हमारा फ्रेश दही खाने के लिए बिलकुल तयार है। मैंने अपने अनुभव आपके साथ शेयर करें। आप अपने अनुभव मेरे साथ शेयर करें। मेरे लेटिस्ट वीडियो के लिए इस वीडियो के नीचे दिये गए सब्सक्राइब टैप पर क्लिक करें थेंक्यू